और अब Ground Zero की बारी, आज पड़ताल करेंगे बाजारों में फैले मौत के जाल की, वो जाल जो किसी को भी मौत की नींद सुला दें। जी हां, बात करेंगे हाई टेंशन तार की जो सड़क पर जाल की तरह फैले हैं और उसकी चपेट में आ जाती हैं गाड़ियां। दूसरी पड़ताल भोपाल की करेंगे, तस्वीरें दिखाएंगे कि कैसे राजधानी की सड़कों पर स्ट्रीट वेंडर्स लोगों की सेहत से खिलवाड़ कर रहे हैं। सवाल पूछेंगे जिम्मेदारों से कि आखिर इन सब पर कार्रवाई होगी कब। और हमारे साथ मिथिलेश आपको नजर आ रहे हैं Indore से, वो हमारे साथ जुड़े हुए हैं। भोपाल Ground Zero से सहयोगी शैलेंद्र हमारे साथ जुड़े हुए हैं। इन दोनों के पास भी हम आपको लिए चलेंगे। मिथिलेश जल्दबाजी में हैं, वो कहीं निकल गए हैं, उनसे उनके पास भी चलेंगे। सबसे पहले बात Indore की हम करने जा रहे हैं। Indore में एक ऐसा नज़ारा दिखा जिसे जिसने भी देखा होश उड़ गए, एक समय के लिए सांसें थम गई। ये सब हुआ हाई टेंशन तार की वजह से। दरअसल राजधानी में एक बड़ा हादसा टल गया। शहर में बच्चों से भरी School bus पर एक हाई टेंशन तार गिर गया। इस घटना में बच्चे बाल बाल बचे, लेकिन बच्चों से लेकर वहां मौजूद लोगों तक की सांसें थम गईं। बताया जा रहा है कि आर्थिक राजधानी के बाजार में हाई टेंशन तारों का जाल बिछा है। ये तार इतना नीचे हैं कि इसकी चपेट में कई बार गाड़ियां आ जाती हैं। सोचिए विभाग कितना लापरवाह है। आखिर बीच बाजार में इस तरह तार का जाल होना क्या सही है? आज इसी पर News18 पड़ताल करेगा। सवाल पूछे जाएंगे कि जिम्मेदार कर क्या रहे हैं।
तार टूटे हुए थे, पुराने तार हो गए, हाँ। इसलिए टूटते रहते हैं, हाँ। हर बार टूटते रहते हैं। हाँ। वो तो योग अच्छा लगा रहा कि वो आर्थिंग टूटा और आर्थिंग पे करंट, तो मालिक ने ही समझ लो बच्चों के नसीब से ही वो।
बचाना बच्चे थे छोटे छोटे बस में, और दोनों तार साथ में गिरे बस के ऊपर। वो तो हम लोग यहीं बैठे थे तो हमने बचा लिया, मतलब डंडे से डंडा लिया सूखा और फटाफट हटाया। हाँ, और बस उनको बस वाले को फिर उधर वो गली में करवाया।
हाँ, तो बच्चों की बस आई थी प्रज्ञा गर्ल्स की, और एकदम तार टूटा बस के ऊपर ही टूटा बस तार, ज़्यादा हादसा बड़ा हो जाता बस ये वो।
और सीधा Indore Ground Zero आपको लिए चलेंगे। सहयोगी मिथिलेश हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनसे जानेंगे किस तरह ये हादसा टल गया। ये अच्छी बात है, शुक्र है, लेकिन हर बार किस्मत इतनी मेहरबान नहीं होती। इसी Indore में बच्चों को लेकर क्या कुछ इसी Indore ने नहीं देखा है, ये इसकी मिसाल है। आ, मिथिलेश, तारों का जाल बिछा हुआ है, गलती किसकी और क्यों ये ठीक नहीं होता? मिथिलेश।
आ, इस वक्त मैं उसी बिचौली हबसी गांव में मौजूद हूं और गांव के लोग भी इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। इन तस्वीरों को आप देख सकते हैं और ये वही लोग हैं कि जो सुबह यहाँ पर मौजूद थे। और उसके पहले लेकिन एक तस्वीर मैं आपको दिखा देता हूँ। अगर ये पेड़ की तरफ आप देखेंगे तो ये जहाँ पेड़ से इस तार को बांधा गया, इसी बीच का हिस्सा ही आज टूट कर उस उस वक्त नीचे गिर गया जब यहाँ पर School bus खड़ी थी और School bus के अंदर पंद्रह से ज़्यादा स्कूली छात्र बैठे हुए थे। स्कूल जाने के लिए घर से निकले, लेकिन सुबह Indore में आज एक बड़ा हादसा होते होते टल गया। फिलहाल इस, इस वक्त मेरे साथ जो मौजूद हैं ये वहाँ पर मौजूद थे, इनकी ठीक सामने दुकान, इनसे पूछते हैं क्या हुआ था उस वक्त यहाँ पर।
ये तार टूट गया अर्थिंग का। सुबह सुबह यहाँ बस जैसे ही आई, स्पार्क हुआ और ये तार टूट गए बस के ऊपर।
कितनी बड़ी लापरवाही है ये।
ये लापरवाही तो है, बहुत समय बहुत पुराने तार हैं।
ये बहुत समय के पुराने तार हैं, ये तार बदलाओ, बहुत पुराने हैं।
कई बार कई बार आप लोगों ने शिकायत की, कोई सुनता नहीं है।
शिकायत की ना, पर बस वो ऐसे ही जुगाड़ कर जाते हैं, बाँध सांदा जोड़ा कर जाते हैं बस।
इससे पहले भी कभी यहाँ पे कोई तार टूटा?
अरे हाँ, साल में चार बार टूटा है, इसी साल में तेईस में टूटा दो तीन बार, और अभी ये आज ये इसमें टूटा है आज।
हाँ, मतलब बरसात इधर हुई शुरू की, हवा तेज चली और कनेक्शन लूज हो जाता है।
हाँ हाँ
अगर आज जब बच्चे यहाँ पे बैठे थे, आप लोग भी यहाँ पे थे, आप अब उन तस्वीर में आप भी नजर आते, एक लकड़ी से आप तार हटा रहे थे, उस वक्त हादसा बड़ा हो जाता अगर वो तो जो अगर बच्चे की गाड़ी चपेट में आ सकती थी।
हाँ, हम यहीं बैठे थे। हाँ हाँ, आ आ सकती थी वो तो, ये तो एक सेकंड नहीं छोड़ता ना करंट तो।
आप खुद ही बच गए, आप लोग यहीं बैठे हुए थे।
हाँ नहीं, हम हमको कुछ नहीं हुआ, लकड़ी लाया मैं दुकान से दौड़ के, और वो तार इधर उधर करा, बस से भी हटाया, फिर बस वाले को उधर गली में बस भैया उधर कर गाड़ी, सामने से ट्रैक्टर आ गया था तो उसने रोक दी, बस रोकी और तार टूट गया।
कितने लंबे समय से आप लोग चाहते हैं, चाह रहे हैं, आप लोग की मांग है कि यहाँ के जो पूरा कनेक्शन है, ये जो लाइन डाली गई है उसको बदला जाए।
बदला जाए, हम तो बोल दिया, कितनी बार बोल दिया,
बदला बदलना चाहिए इसको। कितनी बार बोल दिया इसको।
कोई नहीं सुनता।
हम तो बोलते ही रहते हैं, हम तो बोलते ही रहते हैं कि ये तार नया होना चाहिए, मजबूत होना चाहिए, लेकिन बस ये ऐसे कर जाते हैं जो बस।
देखिए ये तस्वीर को देखिए कि तार टूटा और टूटने के बाद में वापस से उसको वहीं पे कनेक्शन को जोड़ के और फिर पेड़ से बांध दिया गया। और देख सकते हैं कि आप ये जो लाइन है गांव में हाई टेंशन लाइन जो जा रही है यहाँ से, वो कितने नीचे की तरफ है। और रोजाना यहाँ से जो बच्चों की बस है गांव के अंदर बच्चों को लेने के लिए जाती है। और दूसरी तरफ उन तस्वीर को आप देखिएगा, एक छोटा सा जो पोल लगाया गया उसमें सारे तार आपको खुले नजर आएंगे, यानी कौन सा तार किधर जा रहा है, यानी ये मौत का जाल है। सीधा सीधा कहे तो ये मौत का जाल है जो खंभों पर खुला खुले बंधा हुआ है। लोग इस वक्त काफ़ी ज़्यादा यहाँ परेशान हैं। लोगों की समस्या यही है कि कई बार शिकायत करते हैं लेकिन कोई सुनने वाला नहीं है।
नहीं है सर, सुनने वाला कोई नहीं है, क्योंकि हमने कई बार शिकायत करी, लाइनमैन के पास जाओ, लाइनमैन के उसके पास जाओ, उसको कहेगा उसके पास जाओ, ऐसे हमको बात बता रहे हैं वो। अब हम किसी को पहचानते नहीं।
सरकारी स्कूल से यहाँ तक चौराहा तक मेन रोड पे बीच में अस्पताल पड़ता, चाहे जब तार गिर जाते हैं बस के ऊपर, कोई वाहन के ऊपर, डंपर आ जाता उस पर गिर जाता है। एक रोज मिक्सचर मशीन के ऊपर गिर गया। हमेशा कभी भी खतरा ही रहता, कोई भी खड़ा रहता चाहे जब तार गिर जाते हैं।
और एक सरकारी स्कूल है, उसके बीच में अस्पताल और मेन चौराहा,
हाई वोल्टेज की लाइन दौड़ती हुई तार कभी भी टूट के नीचे गिर जाती है और हर बार जब भी होता है हादसा सिर्फ रिपेयर किया जाता है यहाँ पर, अगर टूटा
कभी भी टूट के गिर सकते हैं। उसको जॉइंट करके भग जाते हैं बस, और कुछ भी नहीं करते बाकी।
नहीं, आप खुद देख लो ना, उसके ऊपर ज्वाइन लगा हुआ है, हर तार को आपस में फिट कर रखा है इनने, सलंग तार नहीं है, तार से तार जोड़ के टूट जाते हैं तो उसमें आटी रख के और वापस उसको फिट करते हैं, वहाँ से वापस खिसक के टूट जाता है।
फाल्ट हो होके वापस गिर जाता वो। फाल्ट होता जब तार जॉइंट कर देता तो फाल्ट होया करता, गर्म होके वापस नीचे गिर जाता।
आज सुबह सुबह बड़ा हादसा हो जाता है यहाँ पे।
बड़ा बहुत भयंकर हादसा होता,
अरे आज तो भयंकर होता था
ठीक
कम से कम 25 बच्चे थे।
पटेल साहब की बस थी वो।
ठीक,
अच्छा जी जी।
विद्यासागर स्कूल की बात।
बिल्कुल मिथिलेश। और तकलीफ इस बात की भी ज्यादा कि जिन जिन महकमों की जिम्मेदारी इस मौत के जाल को साफ करने की है, वो सब बिल देने में कोई कोताही नहीं करते, बिल वसूलने में कोई कोताही नहीं करते। बहुत शुक्रिया आपका इस तमाम जानकारी के लिए। आपके साथ जो लोग जुड़े, जिन्होंने अपनी समस्या बताई, उनका भी धन्यवाद। अब पड़ताल करेंगे उन दुकानों की जहां खुले में खाने पीने का सामान बेचा जा रहा है। गंदगी के बीच डेयरी प्रोडक्ट बनाए जा रहे हैं, दुकानों के बाहर गंदगी का अंबार लगा है, उसी गंदगी के आसपास पोहा और समोसे तले जा रहे हैं। सोचिए, राजधानी भोपाल जो नारा देता है सेहतमंद भोपाल, स्वच्छ भोपाल, वहां क्या कुछ चल रहा है। पिछले दिनों की खबर हमने आपको बताई थी, कार्रवाई भी हुई, लेकिन फिर वही हाल। News18 की टीम एक बार फिर भोपाल के उन इलाकों में पहुंची जहां धड़ल्ले से इस तरह की दुकानें चलती हैं। सारा भेद खुल गया। तस्वीरें देखिए। जिम्मेदारों से सवाल जरूर पूछा जाना चाहिए कि ऐसे दुकानों का अव्वल चीज तो क्या लाइसेंस है, और अगर लाइसेंस है तो वो निरस्त क्यों नहीं किया जाता? क्यों आपकी सेहत के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है? दुकानों के बाहर गंदगी का जिम्मेदार कौन है? वो दुकानदार फिर या फिर निगम है, या लाइसेंस जो देता है खाद्य विभाग, वो इसके लिए जिम्मेदार है।
तो सर फूड पॉइजनिंग वाले बहुत मसले अभी आ रहे हैं सर। हम लोग सर हॉस्पिटल से ही आ रहे हैं सर, हम लोग भी वहीं लड़के को डेंगू हो गया सर, वहीं से आ रहे हैं सर। बहुत ज़रूरी है सर सेफ्टी के लिए सर, यहाँ पे खाना ढक के रखा जाए सर, पूरी साफ सफाई रखी जाए, प्रॉपर से झाड़ू पानी सब सफाई होना ज़रूरी है सर।
बहुत ज़्यादा ही हानिकारक है। मिठाइयाँ जो बनती हैं इसके मावे की और मिलावट मावा से बहुत ज़्यादा नुकसान पड़ता है।
हुँ। हाँ। हाँ। कि गंदगी में सर दूध और ये सामान बनाना क्योंकि ज़्यादातर बुज़ुर्ग और बच्चे इन सामान दूध का इनका उपयोग करते हैं तो उनकी सेहत के लिए भी।
जी। जी। सेहत के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक है और दूध में ही मिलावट की काफ़ी आ रही है।
हुँ।
जी।
तो ये बारिश के समय पे जो बीमारियाँ बढ़ती हैं उसका एक बहुत बड़ा कारण है फूड बॉर्न डिसीज़ेज़ जो होते हैं वो। तो ये हमें निर्देश भी हैं और ये हमारा काम भी है असल में कि हम जितने भी ऐसे ठेले हैं या रेस्टोरेंट्स हैं, होटल्स हैं जहाँ पे समोसे, कचौड़ी, पोहा जैसी चीज़ें जो खुले में रख कर बेची जाती हैं, ऐसे <clears throat> सभी खाने की पीने की चीज़ों को हम ढकवाएँ, ऐसी व्यवस्थाएँ उनको करें।
अब राजधानी भोपाल समेत मध्य प्रदेश में लोगों की सेहत से खिलवाड़ किसी भी कीमत पर बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। निचली क्वालिटी के खाद्य पदार्थों से खाद्य सामग्री तैयार करना, गंदगी में खाद्य पदार्थों को बनाना और उनको खुले में रखकर बेचना, ये किसी भी कीमत पर टॉलरेट ना करने की बात जो है वो फूड सेफ्टी डिपार्टमेंट की ओर से की गई है। लगातार कार्रवाई भी इसे लेकर चल रही है। भोपाल में हाल ही में 50 से ज़्यादा दुकानों को चेतावनी दी गई है कि आप अपनी व्यवस्थाओं को सुधार लीजिए। एक दुकान पर लाइसेंस निरस्त करने की कार्रवाई भी की गई है। छह नंबर हॉकर्स कॉर्नर पर मैं इस वक्त मौजूद हूं। यहां पर भी बीते दिनों में कार्रवाई हुई है, कई दुकानों को सील किया गया था, लाइसेंस को निरस्त किया गया था, केस भी दर्ज कराए गए थे और उसके बाद कुछ हद तक तो यहाँ पर साफ सफाई की तस्वीर बदली है, लेकिन अभी भी कई ऐसी जगह हैं जहाँ पर जो गंदगी है वो बदबदा रही है और खुले में जो खाद्य सामग्री वितरण होता है उसमें धूल बैठती है, मक्खी मच्छर और अन्य जो जीवाणु हैं वो वहाँ पर पहुँचते हैं और वो कहीं ना कहीं खाने को दूषित करने का काम करते हैं। तो इस तरीके की चीज़ें ना हो, इसको लेकर आने वाले समय में भी कार्रवाई होगी। और जब हमने यहाँ पर लोगों से।
और अब सीधे Ground Zero आपको लिए चलेंगे, भोपाल आपको लिए चलेंगे, जहां सहयोगी शैलेंद्र इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं। शैलेंद्र के पास लिए चलेंगे। शैलेंद्र, सेहत से सीधे सीधे खिलवाड़ है और साफ सफाई की बातें अभी भी किताबों में हैं, लेकिन मसला जब खाने से जुड़ा हो तब साफ सफाई बहुत जरूरी। शैलेंद्र।
बिल्कुल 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 ललित, आपने ठीक कहा। एक बात मैं और आपको याद दिला दूं कि भो राजधानी भोपाल को देश की सबसे क्लीनेस्ट कैपिटल का अवार्ड भी पिछले दिनों मिला है और उस लिहाज से यहाँ पर साफ सफाई की बेहतर व्यवस्थाएं होनी चाहिए और जब बात खाने की हो तो व्यवस्थाएं और ज़्यादा बेहतर होनी चाहिए। तो न केवल रेलवे स्टेशन, बस स्टैंड के आसपास जो दुकानें खाने पीने की लग रही उनमें गंदगी देखने को मिल रही, बल्कि जो पॉश इलाकों में भी जो चाट कॉर्नर हैं उनके वहाँ भी काफ़ी गंदगी देखने को मिलती है। तो लोग एक तरफ जहाँ नकली मावा हो, नकली दूध हो या फिर नकली पनीर हो, उससे लोग परेशान हैं और उसी बीच अगर आप बाजार में भी कुछ खाने निकल रहे हैं तो आपको इस गंदगी में जो खाना बनाया जा रहा है, चाहे वो समोसे कचौड़ी हो, पोहा हो या दूसरे अन्य फूड प्रोडक्ट हो, उनसे आपको परेशान होना पड़ता है। और जिस तरीके से बरसात का ये मौसम चल रहा है और बरसात के मौसम में संक्रमण का सबसे अधिक खतरा जो है वो हो जाता है। तो ऐसे में निगम के तमाम दावे हैं, food and food and safety department के तमाम दावे हैं, वो दावे तो करते हैं लेकिन दावे उनके ज़मीन पर उतरते नजर नहीं आते हैं। हालांकि इस सीजन में हमने लगातार देखा कि फूड सेफ्टी डिपार्टमेंट की टीमों ने अलग अलग हिस्सों में कार्रवाई भी की और कई दुकानों के लाइसेंस निरस्त भी किए और कई दुकानें ऐसी थी जिनके पास लाइसेंस नहीं थे, उनकी दुकानों को बंद कराने का और उसके साथ ही जुर्माने का भी काम किया। लेकिन ये अभियान जो है वो नाकाफ़ी साबित हो रहे हैं क्योंकि इक्का दुक्का दुकानों पर कार्रवाई की जाती है और कुछ ही इलाकों में ये कार्रवाई की जाती है। तो ऐसे में अब स्वास्थ्य विभाग लगातार ये बात का दावा जरूर कर रहा है कि सतत अभियान चलाया जाएगा ताकि जो लोगों के साथ जो लोग खिलवाड़ कर रहे हैं, चाहे वह चौपाटी हो या फिर निजी रेस्टोरेंट या होटल्स हो, जहां पर भी इस तरह की गंदगी की चीज़ें मिलेंगी वहां पर तुरंत कार्रवाई भी की जाएगी।
ठीक,
और जिस तरीके से हमने पिछले दिनों भी देखा कि बड़ी संख्या में मात्रा में मावा भी यहाँ पकड़ा गया था, तो तमाम जो तरीके से लगातार लोगों की सेहत के साथ खिलवाड़ राजधानी भोपाल में किया जा रहा है।
बिल्कुल
जी।
ठीक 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 ठीक।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका शैलेंद्र इस तमाम जानकारी के लिए। सहयोगी शैलेंद्र विस्तार से जानकारी दे रहे थे। अगली खबर रायपुर से, जहां दो डे, डेयरी पर कार्रवाई की बात हम आगे करेंगे, ब्रेक के लिए रुक रहे हैं।